कार्तिक मास की अमावस्या को दीपावली के रूप में मनाया जाता है। भारत का यह प्रमुख त्योहार है, जिसे बड़ी धूमधाम और हर्षोल्लास के साथ मनाया जाता है। दीपावली से पहले लोग अपने घर की अच्छे से सफ़ाई करते हैं और रंग बिरंगी लाइटों, दीपक, फूलों और मोमबत्ती से अपने घर को बेहद खूबसूरत तरीके से सजाते हैं और माँ लक्ष्मी को घर में आने का निमंत्रण देते हैं। इस दिन श्री राम चौदह वर्ष का वनवास काटकर दुष्ट रावण को मारकर सीता माँ को आजाद कर अपने छोटे भाई लक्ष्मण के साथअयोध्या वापस आए थे। उनके स्वागत के लिए अयोध्या वासियों ने अयोध्या नगरी को श्री राम के स्वागत के लिए दीपमाला से सजाया था। तब से दीपावली का त्योहार मनाया जाता है। दीपावली की व्रत कथा इस प्रकार से है। एक गाँव में एक साहूकार रहता था। साहूकार की बेटी पीपल के पेड़ पर नित्य रोज जल चढ़ाती थी। उस पीपल के पेड़ पर लक्ष्मी जी का वास था। एक दिन माँ लक्ष्मी ने साहूकार की बेटी से कहा, मैं तुम्हारी सखी बनना चाहती हूँ। लड़की ने उत्तर दिया, मैं अपने पिता से पूछकर बताऊँगी। यह बात उसने अपने पिता से कही। पिता ने हाँ कर दी। दूसरे दिन साहूकार की बेटी ने लक्ष्मी जी से कहा कि वह उनकी सहेली बनना स्वीकार करती है। साहूकार की बेटी और लक्ष्मी जी दोनों मित्र बन गए और आपस में बात करने लगे। एक दिन लक्ष्मी जी ने साहूकार की बेटी को अपने घर चलने के लिए कहा। साहूकार की बेटी लक्ष्मी जी के घर गई। लक्ष्मी जी ने उसका बेहद सुंदर स्वागत किया, अनेक प्रकार के व्यंजन परोसे। तब साहूकार की बेटी अपने घर वापस आने लगी। तब लक्ष्मी जी ने साहूकार की बेटी से कहा कि तुम मुझे अपने घर कब बुलाओगी? साहूकार की बेटी ने लक्ष्मी जी को अपने घर आने का निमंत्रण दे दिया। परंतु जब साहूकार की बेटी अपने घर वापस आई और अपने घर की आर्थिक स्थिति को देखा तो वह उदास हो गई और सोचने लगी, लक्ष्मी जी ने उसका स्वागत कितने अच्छे और भव्य तरीके से करा था। वह लक्ष्मी जी का स्वागत इतना अच्छा नहीं कर पाएगी। साहूकार ने जब अपनी बेटी को उदास देखा तो अपनी बेटी से कहा, वह तुरंत अपने चौके की मिट्टी से साफ़ सफ़ाई करे, चार मुख वाला दिया जलाए और लक्ष्मी जी का नाम लेकर वहाँ बैठ जाए। जब साहूकार की बेटी लक्ष्मी जी का जाप कर रही थी, तभी वहाँ पर एक चील आई। उसके मुँह में नौ लखा हार था और वह चील अपने मुँह में दबा हुआ नौ लखा का हार साहूकार की बेटी के पास डालकर चली गई। साहूकार की बेटी ने नौ लखा हार बेच दिया और भोजन की तैयारी करी। श्री गणेश और माँ लक्ष्मी साहूकार की बेटी के घर आए और साहूकार की बेटी ने उनका बहुत अच्छा स्वागत करा। साहूकार की बेटी के स्वागत से माँ लक्ष्मी बहुत प्रसन्न हुई और लक्ष्मी जी की कृपा से साहूकार बहुत अमीर हो गया।
दिवाली पूजन की विधि इस प्रकार से है। प्रातःकाल उठकर नित्य क्रम से निवृत्त होकर स्नान करें। इस दिन व्रत रखा जाता है। जहां तक हो सके भोजन नहीं करना चाहिए। एक साफ चौकी ले और उस पर स्वास्तिक बनाएं। चौकी पर भगवान लक्ष्मी और गणेश की मूर्तियां स्थापित करें। मूर्तियों के सामने चावलों की ढेरी लगाएं और इस ढेरी पर भरा हुआ जल का कलश रखें। लक्ष्मी जी और गणेश जी की मूर्तियों को इस प्रकार रखें कि उनका मुख पूर्व या फिर पश्चिम में रहे। लक्ष्मी जी को गणेश जी के दाहिनी ओर रखें। लक्ष्मी जी और गणेश जी की मूर्तियों के सामने बैठकर हाथ में जल लें और शुद्धि मंत्र का उच्चारण करते हुए उसे मूर्ति पर, परिवार के सदस्यों पर और घर में छिड़कना चाहिए। फल, फूल, मिठाइयाँ, दुर्वा, गुड़, घी, चंदन, पंचामृत, खील बताशे, फूलों की माला आदि सामग्रियों का प्रयोग करते हुए पूरे विधि विधान के साथ माँ लक्ष्मी और भगवान गणेश का पूजन करें और साथ ही देवी सरस्वती और कुबेर जी का भी पूजन करना चाहिए। पूजा करते समय ग्यारह छोटे दीपक जलाएं और एक बड़ा दीपक जलाएं। सभी छोटे दीपक को घर के हर कोने पर रखना चाहिए और बड़े दीपक को रात भर जलता हुआ घर के पूजा स्थान पर रख देना चाहिए। इस प्रकार से आप अपने घर की दीपावली बनाएं, आपके लिए बेहद शुभ हो। आपको दीपावली की हार्दिक शुभकामनाएं। इसी प्रकार की अन्य बातें, उपाय, कथाएं जानने के लिए आप हमारा चैनल Vastu shastra सब्सक्राइब करें। नमस्कार।